दोस्तों अगर आप भी रोहिट शेर्मा को एक महान कप्थान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक सरूर किशेगा दोस्तों भारत और आस्ट्रेलिया के बीच तीसरा टेस्ट मुकाबला बस थोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है भारते कप्टान रोहिट शेर्मा ने टोस जित कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है तो भारत और आस्ट्रेलिया के बीच तेस्ट मुकाबला किस मैदान पर खेला जाएगा कितने बज़े होगा, कब शुरू होगी और क्या प्लेइंग 11 के साथ खेलेंगे रोहिट शेर्मा और क्या कुछ है इस मुकाबले कि एक एक लाइब अपडेट दिखाएंगे उसका पूरा वीडियो लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहिट शेर्मा और विराज टुकोहली में से महान खिलाड़ी कौन है अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए दोस्तों भारत और और उस्टेलिया के बीच मौजूदा समय में चार मैचों की रोचक बॉर्डर गवास का ट्रॉफी खेली जा रही है जिसका आयोजन भारत में किया जा रहा है टीम इंडिया ने सिरीज का आगाज नागपुर में जीद के साथ किया है विधर्व क्रिकेट असूसेशन में खेली के पहले टेस्ट मैच में रोहिट शर्मा के नेतरत वाली भारती टीम ने कंगारू को एक पारी और 132 रनों से माद दी है वहीं सिरीज के दूसरे मुकाबले में तो उनकी हालत और भेज़ जादा खराब रही बता दें आस्ट्रेलिया की पूरी टीम एक घंटे के भीतर ही आल आउट हो गई पहले मुकाबले में अस्ट्रेलिया की दूसरी पारी दो घंटे में ओल आउट हुई थी तो वहीं दूसरे मुकाबले में उनके बल्ले बास एक घंटे से ज़्यादा भी नहीं टिक पाए रविंद्र जडेजा और रविचंदर नश्विन की जोड़ी या उस्टेलियाई बल्ले बाजों का काम तमाम कर दी भारत की सेरीस में अब 2-0 से आगे है और अगला मुकाबला जीत कर टीन इंडिया इस सेरीस पर कबजा जयमाना चाहेगी भारत और उस्टेलिया के बीचे एक मार्ज उससे खेले जाने वाला बॉर्डर गवास का ट्रॉफी का तीसरा टेस्ट मैच धरमशाला में नहीं खेला जाएगा इंडौर में भारत और उस्टेलिया के बीच बॉर्डर गवास का ट्रॉफी का तीसरा मुकाबला खेला जाएगा भारती क्रिके टीम ने इंडौर के होलकर स्टेडियम में अब तक कुल दो टेस्ट मुकाबले खेले हैं जोगी दोनों मुकाबले भारत के हित में रहे हैं 2016 में भारत ने इस मैदान में न्यूजिलेड को 321 रनों के बड़े अंतर से माद दी थी वहीं उसके बाद 2019 में भारत ने इंडौर में बांगला देश के खिला था जिसमें विराज्ट कोहली की भारती टीम ने बांगला देश को एक पारी और 132 रनों से माद दी थी इसके लाबा इंदौर के होलकर स्टेडियम में कुल साथ वंडे मुकाबले भी खेले गये हैं लगादार खरा प्रदर्शन करने वाले राहूल को बाहर का रास्ता दिखा कर उन्होंने रेड हॉट फॉर्म में चल रहे गिल को रोहित का साथ ही बनाया है जिसे देखने के बाद तो फैंस के खोशी का चेकाना नहीं है इस बतलाओ की उमीद सभी ने की थी और हमें ये बतलाओ होता हुआ देखने को भी मिल सकता है तो वही दोस्तों अपने सबसे भरोसे मंद खिलाडियों के रूप में द्रबिड ने भारती क्रिकेट टीम की दीवार चेतेश्वर पुझारा और किंग कोहली पर भरोसा जटाया है आलाकि इन दोनों ने अब तक कोई भी खास कमाल प्रदर्शन नहीं किया है लेकिन ये चुटकियों में मुकाबले पलटने का दम रखते हैं इनका साथ निभाने के लिए द्रबिड ने चोट से वापसी करने वाले आयर को गेंद बासूं की धज़िया उड़ाने के लिए शामिल किया है पिछले ही मैच में वापसी करने वाले आयर बेहे त्रीन लाय में लग रहे थे और अब उनसे एक बोड़ी फारी की उमीद भी सभी कर रहे हैं दोस्तों विकेट कीपर की भूमिका में केस भरत में शानदार काम किया है ऐसे में शान किशन को अपनी बारी के लिए भी इंतिसार करना पड़ सकता है के ऐस भरत ही तीसरे टेस्ट मैच में टीम इंडिया के वेकेट कीपिंग डिपार्टमेंट की कमान अपने गंधों पर संभालेंगे वहीं आल राउंडर की भूमिका में एक बार फर अश्विन और जड़ेजा आउस्ट्रेलिया के लिए गाल बनकर रोहित शर्मा के तुरुक के के का काम करने वाले हैं हालांके दोस्तों इस्पिंजोडी में से कूछ द्रविड ने एक खिलाडी को बाहर का रास्ता दिखाया है जेहां इन दौर के मैदान पर अक्षर पटेल की जगह कुल्दी फियादों को शामिल किया जा सकता है हालांके इसकी संभावना बेहद कम है क्योंकि अक्षर पटेल बल्ले से बहुत अधिक योगदान दे रहे हैं लेकिन गेदबाजी में वराइटी लाने के लिए ये बदलाओ की आज आ सकता है तो वहीं बात करेंगे इसकी साथ मोहमद सिराज के कंधो पर रहने वाली है इन दोनों ने अब तक कमाल का काम किया है और गेदबाजी से लेकर बल्ले बाजी में भी इन दोनों ने बेहद एहम योगदान निभाया है ऐसे में पेस डिपार्टमेंट में हमें कोई भी बदलाओ देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों गिल और कुल्दी प्यादों के आज आने से भारती टीम काफी संतुलित और खतरनाक लग रही है लेकिन आपको क्या लगता है तीसरे टेस्ट की प्लेइंग 11 में और कौन से बदलाओ होनी चाहिए हमें अपने जवाब कॉमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें